exit poll, इसका इंतजार आप लोग कर रहे हैं। नतीजों से पहले नतीजों का एक अंदाजा। अब सबसे बड़ी दिलचस्पी का विषय यह है कि क्या सभी के सभी exit poll एक दिशा में जाते हैं या फिर exit poll में कंफ्यूजन देखने को मिलता है। बहुत दिलचस्प होता है क्योंकि ज्यादातर exit poll यदि अगर एक ही बात कहते दिखाई देते हैं तो ऐसा माना जाता है कि ऑन एन एवरेज नतीजे कुछ इसके आसपास हो सकते हैं, क्योंकि तब सैंपल साइज काफी बड़ा हो जाता है और इससे अंदाजा लग जाता है कि देश की जनता किस तरीके से सोच रही है। हाँ, इस बार एक और बड़ा महत्वपूर्ण पहलू है, इस पर भी हम अपने मेहमानों से बातचीत करेंगे। साथ ही साथ exit poll जिस तरीके से किया गया, हमारा जो exit poll है उसको भी आपके सामने जब रखेंगे तो ये जानने की कोशिश करेंगे कि कम वोटिंग परसेंटेज या मतदाताओं का कम निकलना, गर्मी का असर हो, उत्साह की कमी हो, जो भी हो, इन पहलुओं को जानने का प्रयास करेंगे और इसका कितना इंपैक्ट पड़ता है और क्या exit poll जब निकाला जाता है, उसका सैंपल लिया जाता है, तब उस पर भी इसका असर पड़ता है, नहीं पड़ता है। जैसे बहुत सारे पहलू हैं जिस पर विस्तार से बातचीत करेंगे और तमाम exit poll का एक कंपैरिजन भी आपके सामने रखेंगे।
तो तैयारी इसके लिए Bharat Express पूरी कर चुका है, आपको भी कुछ नहीं करना, सिर्फ Bharat Express लगाकर देखना है। हमारे साथ एक जबरदस्त पैनल जुड़ेगा। हमारे साथ Bharat Express और रोड मैप टू विन ने जिस तरीके से इस पूरे सर्वे को अंजाम दिया है, अब तक आपने exit poll टीवी स्क्रीन पर सिर्फ देखे, लेकिन Bharat Express पर आप समझेंगे कि exit poll होता कैसे है, किस तरीके से हम लोगों ने सैंपल साइज दिया। हर एक मसले पर जो सवाल आपके जहन में होगा वो सवाल आपको Bharat Express पर नजर आएगा। साथ के साथ चरणों का चुनाव संपन्न हो गया है। ऑन एन एवरेज जो आंकड़ा निकल कर आया वो उतना ज्यादा नहीं था जितना उत्साहित भारतीय नजर आते हैं। एक छोटी छोटी चीज के लिए जिस तरीके की एक्साइटमेंट नजर आती है वो इन चुनावों में क्यों गायब थी, वो जील, वो एंथुसियाज्म क्यों गायब था, इस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे और यह भी समझेंगे ये जो वोट प्रतिशत उम्मीद से थोड़ा कम आया है, इसके क्या कुछ परिणाम पर असर पड़ सकते हैं, नहीं पड़ सकते। प्रवीण जी।
जी हाँ, और जिस पैनल की हम बात कर रहे हैं उस उसका तारुफ आपसे करवा देता हूं। हम अपने मेहमानों को आपके सामने रखते हैं एक एक करके। अनुप्रिया जी सबसे पहले मेरे साथ जनता दल यूनाइटेड की प्रवक्ता के तौर पर जुड़ रही हैं इस मंच पर, और हमारे साथ में विमल सिंह बीजेपी प्रवक्ता के तौर पर, सुनील मिश्रा चुनावी विश्लेषक के तौर पर जुड़ेंगे और उनका exit poll है, उन्हीं की एजेंसी ने exit poll किया, उनसे भी बातचीत करेंगे। देवकी नंदन मिश्रा जी लगातार चुनाव के दौरान तमाम चरणों में हमारे साथ बने रहे, एक बार फिर उनके साथ में अब सातों चरणों की एक एनालिसिस पर बात करेंगे। साथ ही साथ बिलाल सब्जवारी लगातार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद रहेंगे, वरिष्ठ पत्रकार हैं, बहुत लंबे समय से चुनाव को देखते रहे हैं, ज़मीनी हकीकत को जानते हैं, तो उनसे भी कुछ पहलुओं पर बात करेंगे। और इन सब के साथ में हमारे साथ में प्रोफेसर अभिषेक मिश्रा भी जुड़ रहे हैं, जो कि उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं, समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे अलायंस के विषय में, उत्तर प्रदेश की सियासत के बारे में। आप सभी मेहमानों का बहुत स्वागत करते हैं। बातचीत को आगे बढ़ाएं उससे पहले इस चुनाव पर एक एक सरसरी निगाह दौड़ाते हैं। देखिए, चुनाव सबसे लंबे चुनाव के तौर पर देखा जाएगा। इसमें चुनावी गर्मी के साथ साथ में अंतिम चरणों में, खासतौर पर तीसरे चौथे चरण के बाद जो तापमान में वृद्धि हुई, जिस तरीके से गर्मी ने हाहाकार मचा दिया, उसने भी चुनाव को एक अलग मोड़ दिया। लगातार वोटिंग परसेंटेज कम हो रहा था और फिर ये वोटिंग परसेंटेज अंत तक हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा नहीं सुधरा, हालांकि अंतिम चरणों में कुछ थोड़ा बहुत सुधार देखने को मिला है। कुल मिलाकर ये चुनाव कई बातों के लिए जाना जाएगा। इसमें सबसे बड़ी बात थी जिसको शुरुआत से ही प्रधानमंत्री मोदी कहते रहे, 400 पार का नारा। भारतीय जनता पार्टी इस बार रिकॉर्ड बनाएगी, एक ऐसा रिकॉर्ड जो इंदिरा गांधी जी ने एक समय पर बनाया था और उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी का ये दावा रहा कि NDA इस बार 400 के पार जाने वाला है। बहरहाल 400 का पार, 400 के पार का यह आंकड़ा इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि 300 पार जाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने वो प्रदर्शन किया था जो अभी तक के सबसे शानदार प्रदर्शनों में देखा जाता है। इस बार दक्षिण की सियासत में भारतीय जनता पार्टी ने काफ़ी मेहनत की है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। तमिलनाडु में जयललिता के जाने के बाद या एआईएडीएमके के एक तरीके से वो जोर नहीं दिखने के बाद क्या उसके वैक्यूम को बीजेपी भर पा रही है? अन्नामलाई हो, पनीरसेल्वम भी भारतीय जनता पार्टी में आ गए, तो एआईएडीएमके का काडर जो है बड़ी तादाद में बीजेपी के साथ जुड़ा। पश्चिम बंगाल की राजनीति को आप लगातार देख रहे हैं, संदेश खाली का मुद्दा गूंजा और ममता बनर्जी और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता, जिसमें गृह मंत्री अमित शाह, प्रधानमंत्री मोदी, जिस तरह के वार पलटवार हुए, उसने राजनीति को बड़ा दिलचस्प मोड़ दिया है। इन सभी विषयों पर हम विस्तार से बातचीत करेंगे।
जाहिर सी बात है, और हर तरफ जिस नारे का जिक्र हो रहा है अब की बार 400 पार, इज दिस प्रैक्टिकल, लॉजिकल? और जब ग्राउंड पर इस सवाल को लेकर Bharat Express की team, road map to win की टीम पहुंची तो क्या कुछ जवाब मिले, क्या कुछ माहौल बन रहा है। एक जबरदस्त पैनल हमारे साथ आज जुड़ चुका है। शुरुआत में देवकी नंदन मिश्रा जी आपके साथ ही कर रहा हूं। हर एक फेज में मुझे याद है आपकी आपकी भीमी भीमी मुस्कान, चर्चित तमाम जो एनालिसिस आपका रहा वो आप करते रहे। आज सात के सात चरण संपन्न हो गए हैं। शुरू के पहले, दूसरे, तीसरे फेज में जब बात हो रही थी मोदी की गारंटी या राहुल का न्याय, जैसे चौथा फेज आ गया उसके बाद हिंदू मुसलमान भी आ गया, पाकिस्तान भी आ गया, मंगलसूत्र भी आ गया, हर एक चीज पर जिक्र हो गया। सात फेजेस का चुनाव देश ने देख लिया है। अब देवकी नंदन मिश्रा का एनालिसिस क्या कह रहा है इन सातों चरण के संपन्न होने के बाद?
देखिए, सातवां चरण तो अभी संपन्न हो रहा है। जब हम लोग बात कर रहे हैं तो हो सकता है कहीं पर वोटिंग चल रही हो, क्योंकि छह बजे तक जो लोग भी क्यू में लग जाते हैं उनका वोट पोल कराया जाता है।
हम्म।
लेकिन जो छह चरण की तस्वीर है वो बेहद उलझी हुई तस्वीर मुझे जो नजर आ रही है। कोई पार्टी ये दावा नहीं कर सकती है कि वो सरकार बनाने जा रही हो, चाहे India ब्लॉक हो या फिर भारतीय जनता पार्टी। हालांकि पार्टी के जो प्रवक्ता है वो तो दावा करेंगे ही करेंगे कि उनकी सरकार बन रही है। दरअसल इसकी कुछ वजहें हैं।
मैं आपको बताऊं कि हिस्ट्री उठा करके आप देखेंगे तो पांच बार भारत में जब इलेक्शन हुआ है तो चार बार जो है पोल कम हुआ है, परसेंटेज कम हुआ है। और जब परसेंटेज घटा है तो जो भी सत्ता रही हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी की सत्ता रही हो, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी की सत्ता रही हो, उसे जाना पड़ा रहा। और लेटेस्ट जो पोल गिरने का 2024 से पहले अगर कोई है तो वो है 2004।
हम्म।
2004 में जब इलेक्शन हुआ था तो करीब डेढ़ परसेंट के आसपास पोल गिर गया था, डिप हुआ था, और उस पर भारत जो अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार चली गई थी। और इस बार का जो मैं छठे चरण तक का आपको बताऊं तो अब तक का जो डेटा है वो ये कहता है कि करीब पौने दो परसेंट का वोट का डिप अभी चल रहा है छठे चरण तक। सातवां चरण जब आएगा तब मैं उसकी बात करूंगा, लेकिन अभी सातवें चरण का चूंकि इलेक्शन कमीशन एक से दो दिन लेता है, हालांकि पहले चरण के बाद उसने तेरह दिन लिया था, लेकिन अब मैं आपको सीट वाइज बताता हूं कि कितने सीटों पर कहां-कहां डिप हुआ है।
हम्म।
दरअसल जो चार सौ पचासी सीटें खत्म हो चुकी थी चुनाव, बाकी सत्तावन सीटों पर हो रहा है। आज जो पांच परसेंट वोट घटा है वो पचासी सीटों पर पांच फीसद वोट घटा है, और एक से पांच फीसद के बीच जो वोट डिप हुआ है वो है एक सौ नवासी सीटों पर, और ये वन प्लस माइनस करीब एक सौ छह सीटें रही हैं, और पंचानवे सीटें ऐसी रही हैं जिस पर एक से पांच परसेंट वोट बढ़ा भी है।
हम्म।
पांच परसेंट से अधिक जहां बढ़ा है वो सिर्फ दस सीटें हैं। अब सवाल ये उठता है कि ये कौन सी सीटें हैं जहां पर वोट डिप हुआ है और कौन सी सीट है जिस पर वोट बढ़ा है। अब इस पर आपको ध्यान देना होगा कि जो कैंडिडेट हैं, जिन भी पार्टी के कैंडिडेट हैं, चूंकि बीजेपी के पास सबसे ज्यादा सीटें हैं, तीन सौ तीन सीटें भारतीय जनता पार्टी, तीन सौ, तीन सौ तीन नहीं बल्कि तीन सौ पांच सीटें हैं भारतीय जनता पार्टी के पास हैं।
अच्छा देवकी नंदन जी, मैं हमेशा आपसे ये कहता हूं कि एक ये ये एनालिसिस तो रखेंगे, एक बड़ा पैनल हमारे साथ में है तो सब सभी मेहमानों को एक एक करके शामिल करते हैं देवकी नंदन जी, और आपकी एनालिसिस जब होती है तो सब बड़े गौर से सुनते हैं।
तो भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट हैं उन कैंडिडेट के खिलाफ क्या कोई एंटी इनकम्बेंसी
देखिए मैं देख रहा हूं कि पैनल में सभी लोग ध्यान से सुन रहे हैं, बड़ी मेहनत से आपने सारी सीटों को एनालाइज किया है। एक लाइन में बताइए, आपने अटल जी का उदाहरण दिया, पौने दो परसेंट का डिप बताया, आप क्या कह रहे हैं, आप कहना क्या चाहते हैं, वो एक एक लाइन में बताइए।
नहीं, नहीं, मैं, मैं ऐसे कैसे कह सकता हूं कि ये सरकार जा रही है, India, India की सरकार आ रही है।
<laughs>
मैं ये भी नहीं कह सकता हूं कि ये सरकार <laughs> बनी रहने वाली है, लेकिन जो जो
आप इशारों में जरूर कह रहे हैं। अच्छा ये बताइए, क्या वोटिंग परसेंटेज गिरने का गिरने का असर सत्ताधारी दल पर होता है, ये आप कह रहे हैं?
बिल्कुल होता, बिल्कुल होता, ये मैं पक्के तौर पे कह रहा हूं कि सत्ताधारी को इस दल का इसका नुकसान उठाना पड़ता रहे, पड़ता है।
बस ठीक है, ठीक है। अब मैं मैं एक्चुअली प्रोफेसर प्रोफेसर मिश्रा के पास जाना चाह रहा था, लेकिन प्रोफेसर मिश्रा मैं आपके पास आऊं उससे पहले विमल सिंह, क्योंकि भाजपा प्रवक्ता के तौर पर हमारे साथ मौजूद हैं और ये सीधा एक तरीके से सवाल उन पर आ गया, फिर आपके पास आता हूं। ये थोड़ा आपका उत्साह बढ़ाने वाली बात भी होगी ये एनालिसिस, लेकिन विमल जी, वोटिंग परसेंटेज कम होना, उसके बाद में थोड़ा सा चार सौ वाला जो सुर था वो और थोड़ा सा नीचे आकर चलना, या अभी है सुर बरकरार है?
देखिए प्रवीण जी, मैं कहना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी का जो सुर है, जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने शुरू में कहा था कि हम 400 पार करने जा रहे हैं, तो हम 400 पार करने जा रहे हैं। अभी थोड़ी देर में जो है अभी exit poll भी आ जाएगा और दो दिन बाद जो है चुनाव का जो है रिजल्ट जो है हम सभी के समक्ष रहेगा। मैं कहना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से ग्राउंड में काम किया है, हमारे प्रधानमंत्री जी ने जिस तरीके से जो जन कल्याण योजनाएं हमने जो ग्राउंड पे जाके लोगों को दिखाया है, उसको देखते हुए हमारे जो ईश्वर जो जनता है देश की, उन्होंने जो है भारतीय जनता पार्टी को अपना पूरा आशीर्वाद, अपना पूरा प्यार दिया। देखिए, भारतीय जनता पार्टी किसी झोल में और किसी जो है उलझनों में नहीं पड़ती है। भारतीय जनता पार्टी का सिर्फ एक ही मोटो होता है कि हमारी जो भी योजनाएं हैं हम उसको ग्राउंड पे लेकर जाते हैं, चाहे हमारे जनप्रतिनिधि हैं, चाहे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं या हमारे जो है नेता हैं, और हम उसी को जो है बताकर हम जो है जनता के पास जो है जाते हैं। दूसरी चीज मैं कहना चाहता हूँ, अभी देवकी नंदन मिश्रा जी की बात को मैं सुन रहा था, मैं बता देना चाहता हूँ, देखिए अभी जो टेम्परेचर है, मैं चाहे दिल्ली की बात करूं चाहे उत्तर प्रदेश की बात करूं, तो वहां पे टेम्परेचर लगभग 45 है, दिल्ली में जो है 47% जो है, 40, 40 डिग्री जो है, यहाँ 47 डिग्री टेम्परेचर है। तो मैं कहना चाहता हूँ कि गर्मी भी एक कारण हो सकता है जिसमें लोग जो है घर से बाहर जो है कम निकल रहे हैं, कम निकल रहे हैं।
हालांकि देखिए, ये मैं जानता था कि इस मुद्दे पर आएगा। देवकी नंदन जी तो पहले चरण से लगातार मेरे साथ बैठ रहे हैं। देवकी नंदन जी ने पहले, दूसरे, तीसरे चरण में जो डिप था उस पर भी यही बात रखी थी और तब टेम्परेचर की ये स्थिति नहीं थी जो अभी देखने को मिल रही है। थोड़ा विस्तार से इस पर बात करेंगे विमल जी, लेकिन आपने अपनी बात रखी। प्रोफेसर मिश्रा, क्योंकि आप, आप सत्ता में भी रहे हैं, आप मंत्री भी रहे हैं, आप उत्तर प्रदेश की सियासत को बड़े करीब से जानते हैं, तो थोड़ा आपसे मैं ये समझना चाहूंगा कि ये जो अलायंस बनाया गया और अलायंस अभी तक exit poll से भी हिचकता रहा, एक नैरेटिव की बात कहता रहा। अभी खड़गे साहब आए, अखिलेश जी भी आपके साथ में खड़े थे और उन्होंने फिर कहा कि नहीं अब हम अपने प्रवक्ता भेजेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अभी कांग्रेस के प्रवक्ता भी हमारे साथ जुड़ पाए। लेकिन ये बताइए आप मुझे कि इतना भय क्यों रहा, शुरुआत से नैरेटिव को लेकर इतनी चिंता क्यों रही, एक अग्रेशन भी देखने को मिला, चाहे वो मीडिया को लेकर हो दूसरी चीजों, ये स्ट्रैटेजिकल था या आपको लगता है कि एक, एक निराशा का भाव भी इससे जाता है? कम से कम जो एक इंप्रेशन मिला वो मैं आपके सामने रख रहा हूं।
प्रवीण जी, आ, मैं इतना कहना चाहूंगा कि ये जो स्ट्रैटेजी का हिस्सा था, जहां से आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी ने शुरुआत की थी जिस प्रोपेगेंडा से, अभी जिन्होंने अभी बात रख रहे थे अपनी भाजपा के प्रवक्ता जी भी, तो उन्होंने कहा 400 पार। मैं कहना चाहूंगा आपको कि ये एक तरीके का मुझे लगता है प्राइम मिनिस्टर का एक एक्सपेरिमेंट था, एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, साइकोलॉजिकल प्रेशर बनाने का और एक नैरेटिव सेट करने का कि बाकी ऑपोजिशन शायद उसी नैरेटिव को कॉन्ट्रडिक्ट करने में लग जाएगा और उसका हम जवाब देते रहेंगे कि अच्छा 400 पार नहीं तो 390 या 370। लेकिन आप देखेंगे देश में जो हुआ पहले फेज के बाद, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की बात हो या एचएम की बात हो या किसी भी इनके शीर्ष नेतृत्व की बात हो, किसी ने वो 400 पार का जो नारा था, जो इशारों से भी कहा जाता था और मुंह से भी कहा जाता था, वो सब बंद हो गया। किसी ने मंच से 400 पार की बात नहीं की उसके बाद, क्योंकि यह मुद्दा देश की समझ में आ गया, देश के सामने आ गया कि भारतीय जनता पार्टी 400 सीट इसलिए मांग रही है कि संविधान बदल सके, संविधान को खत्म किया जा सके।
अच्छा, ये 290 वाला जो टारगेट रख दिया, 290 पार की बात खड़गे जी ने कही, ये exit poll के लिए तो नैरेटिव सेट नहीं कर दिया कि अब कोई भी आएगा तो हम तो बता चुके अपना आंकड़ा। <laughs>
देखिए <laughs> प्रवीण जी, ये एक नैरेटिव नहीं है, ये जो इंटरनल कैलकुलेशन खड़गे साहब का होगा, जो उनको फीडबैक मिला होगा, उनका एक बड़ा देश का नेटवर्क है, पूरे देश से उनको फीडबैक मिल रहा होगा, बहुत सारे मीडिया के साथी होंगे, बहुत सारे एलआईयू बाकी लोग भी उनसे जुड़े होंगे, तो वो फिगर उनके अपने कैलकुलेशन से आई होगी।
जी
मैं तो उत्तर प्रदेश के बारे में ज्यादा जानता हूं, इसलिए उस पर चर्चा ज्यादा बेहतर कर सकूंगा, लेकिन क्योंकि खड़गे साहब आज कांग्रेस के शीर्ष नेता हैं और वहां से उनसे हमारा गठबंधन है, तो 290 के फिगर हमारे आपके हमारे लिए भी एक ऑलमोस्ट एक बेंचमार्क है।
ठीक है अभिषेक जी, अभी अभी तो हमने चर्चा को शुरू किया, अभी तो exit poll के आंकड़े भी हमने नहीं रखे हैं, लेकिन जबरदस्त तरीके से आप लोगों ने अपना पहला पहला रिएक्शन दे
जी।
अच्छा, स्टूडियो में पुलिंदा आ गया है, वो सारा कुछ आ गया है, सुनील मिश्रा जी आ चुके हैं, तो अभी हम इंतजार कर ही रहे थे, तो अब धीरे धीरे exit poll के बारे में बातचीत करेंगे और exit poll में हमारे पास क्या आंकड़े आए वो आपके सामने रखेंगे।
दिया है। हाँ
ज्यादातर exit poll अगर एक जैसी बात कहते दिखाई देते हैं तो इसे नतीजों के बहुत करीब माना जाता है। अब बात ये चल रही है कि एक तरफ खड़गे साहब ने पूर्ण बहुमत की बात कह दी कि हम तो बहुमत लेकर आ रहे हैं अलायंस के लिए, उन्होंने एक दावा कर दिया है। दूसरी तरफ 400 पार के आंकड़े आंकड़े पर अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता अब भी बरकरार हैं, वो मेरे साथ पैनल में भी मौजूद हैं, तमाम और मेहमान बने हुए हैं। अनुप्रिया जी जेडीयू प्रवक्ता हैं, वो भी हमारे साथ हैं। मैं और मेहमानों से बात करूं उस सब के बीच में सुनील मिश्रा जी का स्वागत करना चाहूंगा। और सुनील जी ने इस पूरे exit poll को किया है, सुनील मिश्रा जी की कंपनी ने इस exit poll को किया है। कैसे किया गया, कितना बड़ा सैंपल साइज रखा गया, किस तरीके से मतदाताओं से जानकारियां ली जाती हैं, कितना ऑथेंटिक ये होता है, इस सारी चीज़ को भी हम समझने का प्रयास करेंगे। अनुप्रिया जी, तब तक मैं आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूँगा। बिहार की राजनीति इस बार खासी चर्चा में रही। बिहार, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल स्विंग स्टेट्स हैं, इनको लेकर भारतीय जनता पार्टी, खासतौर पर महाराष्ट्र और बिहार की जो राजनीति रही वो उठापटक वाली राजनीति रही, क्योंकि पश्चिम बंगाल में तो सीधी सीधी टक्कर लेनी थी, बाकी सारे एक तरफ थे, उनके समीकरण क्या बंद। लेकिन बिहार में आपके साथ में आना और आपका पहले आरजेडी के साथ चले जाना और फिर दोबारा NDA के साथ में आ जाना, इस सब ने बड़ी खिचड़ी पका दी और बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया। बहरहाल अंत भला सो सब भला कहा जाता है, आप लोगों के लिए स्थितियां अब मुफीद होती दिखाई दी, लेकिन फिर भी तेजस्वी यादव और India अलायंस को बहुत उम्मीदें हैं कि नीतीश कुमार जो हैं वो अपनी विश्वसनीयता को खो चुके हैं बार बार साथी बदलने की वजह से।
देखिए प्रवीण जी, मैं एक बात क्लियर कर दूं कि बिहार की जनता बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है और विश्वसनीयता विश्वसनीयता की बात अगर आप कर रहे हैं, बिहार की जनता को मात्र और मात्र भरोसा नीतीश कुमार जी पर ही है, क्योंकि तेजस्वी जी जिस बातों को दोहराते आए हैं या उनको जो जमीन मिला है, राजनीतिक जमीन माता पिता से, उस 90 से 2005 के दौर के बिहार की जनता ने देखा है किस तरह का आतंक हुआ करता था, किस तरह का जंगल राज हुआ करता था, ना नौकरी थी, ना सुशासन था, ना कोई नियम कानून था, अपने ही हिसाब से सरकार चला रही थी, जनता के हित में कोई कार्य नहीं हो रहा था। तो बिहार की जनता इस बार भी 2005 के बाद, आज भी मैं जब 2024 की बात कर रही हूँ और जो India NDA की अलायंस की बात कर रही हूँ, बिहार की जनता ने माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्य के आधार पे और आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ में जो हमारी सरकार चली थी उसी के नाम पे मोहर लगाया है। मैं देखिए बहुत ज्यादा तो मैं नहीं बोलूंगी, 400 पार पे तो बहुत लोग कह रहे हैं कि 400 पार का ये नैरेटिव था, बिल्कुल नैरेटिव नहीं था, ये देश की जनता की मोहर थी। लेकिन बिहार के बारे में बारे में बता दूं आपको, क्योंकि मैं बिहार से ताल्लुकात रखती हूँ, जो 2019 के रिजल्ट थे उससे एक जो आप एक सीट हमने खो दिया था 2019 में, आ, लेकिन 2024 में हम 40 में 40 सीट जो है बिहार की जनता NDA को देने जा रही है। वह क्यों देने जा रही है इस बात को समझिए, क्योंकि जो सामने जो हमारा हमारे सामने जो विपक्ष था ना, वो वैसे विपक्ष थी जो जैसा गठबंधन, जिसमें हर गठबंधन में जितने सहयोगी दल थे वो अपने परिवार, अपनी पार्टी को बचाने के चुनाव लड़ रहे थे। वहां पे क्या था कि एक राजकुमार अपनी राजगद्दी बचाने के लिए चुनाव लड़ रहा था और उनकी लड़ाई आपस में थी। आपस में मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि आपने अगर बिहार को देखा होगा ध्यान से, तो चुनाव में आपने राहुल गांधी जी के साथ में आपने तेजस्वी जी को मात्र दो बार देखा होगा, और वहां कहाँ देखा, जहां पे भी जहां उनकी अपनी पारंपरिक सीटें थी कांग्रेस की, जहां चुनाव लड़ना था, जब सीट बंटवारा हो रहा था तब भी आपने देखा होगा कि कांग्रेस की बिल्कुल ना चली, कांग्रेस को तो नतमस्तक कर दिया उन्होंने, अपने पैर पर गिड़गिड़ा दिया और जो सीट दे दिया वही चुनाव लड़ ले। यही कारण रहा कि बिहार की जनता मान के चल रही थी कि बिहार में अगर आपको डबल इंजन की सरकार रहेगी तभी बिहार का विकास हो पाएगा, और बिहार की जनता ने विकास देखा है और सबसे बड़ी बात बिहार की जनता ने सुशासन देखा है।
ठीक,
इसलिए बिहार की जनता बिल्कुल भी मन बना के रखी थी कि हमें पुनः आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी को प्रधानमंत्री के रूप में बनाना है, उनको मजबूत हाथे उनको हाथ।
जाहिर तौर पर इन्हीं इन्हीं तमाम चीजों को लेकर, इन्हीं मुद्दों को लेकर आप लोग जनता के बीच भी गए और अब तो अब तो और किसी को इंतजार चार तारीख का है। बिलाल जी भी हमारे साथ लगातार काफी देर से बैठे हुए हैं। बिलाल जी मैं आऊंगा, लेकिन एक रिएक्शन जल्दी से अगर मिश्रा सुनील मिश्रा जी का ले ले तो फिर आपका भी एनालिसिस उस पर आएगा तो ज्यादा मजा आएगा। सुनील जी, और जब Bharat Express और रोड मैप टू विन बात कर रहा है, सबसे बड़े सैंपल साइज का दो लाख से ज्यादा लोगों से संवाद किया गया है और ऐसा नहीं है कि टेलीफोन कर दिया, फोन खड़का दिया, उनसे फोन पर पूछ लिया, वन टू वन सामने सामने बैठकर सवाल जवाब हुए। सुनील जी भी पूरा देश घूमकर आए हैं, सात के सात चरणों का मतदान उन्होंने देख लिया है। वो गांव में भी गए, शहरों में भी गए, एलीट क्लास के बीच भी गए और एक गांव के किसान से भी वो संवाद करने पहुंचे। सुनील जी, सात फेजेस लगभग हो ही गए हैं, कैसा रहा माहौल पूरे देश का?
देखिए, सबसे पहली चीज़ तो आप ये समझिए कि जो आपने सर्वे की बात कही है, क्या होता है कि आज के समय में पिछले अगर 10 से 15 साल का आप ट्रेंड देखें तो कई बार ऐसा होता है कि तमाम एजेंसियों के सर्वे फेल हो जाते हैं।
हम्म हम्म
उसके पीछे वो एजेंसी जिम्मेदार नहीं होती है, news channel जिम्मेदार नहीं होता है, सैंपल साइज जिम्मेदार होती है। कम लोगों से बात करके अगर कोई एनालिसिस आप करते हैं, कोई डेटाबेस अगर आपके पास बहुत शॉर्ट स्मॉल डेटाबेस है, तो कहीं ना कहीं एरर की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। जहां तक आपने माहौल की बात कहा, कहीं ना कहीं देखिए भारतीय जनता पार्टी जो 400 पार का नारा दे रही है, कहीं ना कहीं यह भी गलत है। जनता शायद 400 पार के साथ भी नहीं जा रही है, लेकिन खड़गे जी जिस तरह से कर रहे हैं कि 230 235 सीटें, जो आज का बयान उनका मैं सुन रहा था कि कहीं ना कहीं कांग्रेस लेकर आ रही है, तो वह भी बात सरासर गलत है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं यह उम्मीद करना कि भारतीय जनता पार्टी एकदम रसातल में चला जाएगी या कांग्रेस का एकदम जीर्णोद्धार हो रहा है, ये दोनों बातें शायद गलत साबित होंगी।
ये दो
सबसे बड़ा सैंपल साइज इसीलिए जरूरी होता है क्योंकि ये ऑथेंटिसिटी के साथ जनता की नब्ज को आपके सामने रखता है। देखिए, रिसर्च मेथडोलॉजी में बहुत आवश्यक होता है सैंपल साइज, और आज Bharat Express और सुनील जी जो अपना exit poll रखने वाले हैं उसकी खासियत यही है, ये सबसे ज़्यादा विश्वसनीय इसलिए है क्योंकि सबसे बड़े सैंपल साइज के साथ में इस exit poll को किया गया है।
exit poll में हम लोगों ने दो लाख से अधिक लोगों की राय ली है। डेटा की विश्वसनीयता बनाए रखने के लिए कुछ सवाल पूछे गए हैं, सटीक और सीधे सवाल पूछे गए हैं। हर तरह के वर्ग और समुदाय से राय ली गई है। वोटिंग कर बाहर निकलने वाले लोगों से सवाल पूछे गए हैं। exit poll पोल करके, वोट करके जो लोग एग्जिट कर रहे थे उनसे हम लोगों ने संवाद किया और पूरी तरीके से ये exit poll निष्पक्ष है। आप इस बात को लिख लीजिए, अपने जहन में उतार लीजिए, सबसे निष्पक्ष, इसलिए हम कह रहे हैं सबसे विश्वसनीय exit poll अगर आप देखेंगे तो Bharat Express पर देखेंगे।
रोड मैप टू विन ने जिस तरीके से exit poll किया उसके बारे में सुनील मिश्रा जी ने शुरुआत में कुछ बातें आपके सामने रखी और उन्होंने बताया कि सैंपल साइज कितना महत्वपूर्ण होता है। ज्यादातर exit poll क्यों फेल हो जाते हैं, सटीकता के इर्द गिर्द क्यों नहीं दिखते, क्योंकि उनका सैंपल साइज बड़ा छोटा होता है। यहां Bharat Express और रोड मैप टू विन का जो exit poll है उसकी विश्वसनीयता इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि सैंपल साइज बहुत बड़ा है और इस बड़े सैंपल साइज के साथ में आपको ज्यादा सटीकता मिलेगी, लोगों का मिजाज पता लगेगा, किसकी बातों का कितना असर हुआ, ग्राउंड पर कौन से मुद्दे चले, कौन से मुद्दे नहीं चले। लेकिन आगे बढ़े उससे पहले बिलाल जी, आपको चर्चा में शामिल ही नहीं कर पाया, तो आप अपनी टिप्पणी करें, खबरें भी साथ में चलती रहेंगी। लेकिन आप मुझे बताएं कि इस बार मुद्दों के लिहाज से चुनाव आपको सातों चरणों में कैसा दिखाई दिया? शुरुआत में अभी जैसे हम स्टूडियो में बात कर रहे थे, रोहित कह रहे थे, ठीक बात थी वो कि शुरुआत में लगा बड़ा अच्छा चल रहा है, ना पाकिस्तान आया ना कुछ आया, लेकिन फिर देखते ही देखते जो है सारे मुद्दे एक के बाद एक आते चले गए। मुद्दों का ये वेरिएशन किस वजह से?
देखिए, आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं कि पहले चरण के बाद हमको एकदम ऐसा लगा कि सत्ता पक्ष और ख़ास तौर से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की एकदम दुम एकदम
अच्छा, इससे पहले ये पहले रुझान भी हमने चलाने शुरू कर दिए थे कि महाराष्ट्र में किस तरीके से चवालीस फीसदी के आसपास वोट मिल रहा है। एक बार फिर वो डिटेल में चलाएंगे, आप अपनी बात को पूरा करें।
हाँ, तो मैं ये कह रहा था, जिस तरह से प्रथम चरण के बाद भारतीय जनता पार्टी की ज़बान बदली और हमको एक महसूस हुआ कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि प्रधानमंत्री जो 400 पार का नारा दे, दे रहे थे और प्रधानमंत्री के पास 10 साल का कार्यकाल था, उनकी नीतियां थीं, उनके बड़े-बड़े विकास के कार्यक्रम, कार्यक्रम थे, उन्होंने जो गरीबों के लिए अनाज की व्यवस्था की थी, जो, जो बड़ी-बड़ी स्कीम चलाई थी और जो देश के अंदर 10 साल उन्होंने विकास का काम कर किया था, चाहे बड़े-बड़े नेशनल हाईवेज़ बनाए गए थे, और भारतीय जनता पार्टी का स्टैंड भी यही था कि वो अपने विकास के कार्यक्रम पे चुनाव लड़ेंगी। लेकिन रहा राम मंदिर का सवाल, तो राम मंदिर एक ऐसा धार्मिक विषय था जहां सबकी आस्था थी और उस पर कोर्ट के निर्णय के बाद अल्पसंख्यक समाज को भी किसी तरह की भी कोई आपत्ति नहीं थी। तो माना यह जा रहा था कि राम मंदिर का इशू भी एक सेटल हो गया है और राम मंदिर का जो उत्साह था।
बिलाल साहब, मैं आपको डिटेल में थोड़ा ये बात को सुनेंगे क्योंकि महाराष्ट्र के आंकड़े सामने रख दिए हैं। सुनील जी, जरा महाराष्ट्र के आंकड़ों के बारे में समझाइए दर्शकों को।
देखिए, महाराष्ट्र की आंकड़ा सबसे पहले चीज़ आप ये समझिए कि कहीं ना कहीं इस आंकड़े नंबर समझने से पहले आप एक दो चीज़ें समझ लें। पिछली बार का अगर आप आंकड़ा देखेंगे तो 23 सीटें बीजेपी को मिली थी और 18 सीटें शिवसेना को मिली हुई थी। जो है कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि इस बार भारतीय जनता पार्टी के लिए एक सबसे बड़ा सेटबैक अगर लग रहा है तो महाराष्ट्र में लग रहा है। महाराष्ट्र में सेटबैक लगने के पीछे जो कारण है उसकी हम डिटेल में भी चर्चा करेंगे, वन बाय वन उस पर डिस्कशन करेंगे। लेकिन अभी के जो exit poll में NDA को सीटें, बीजेपी गठबंधन को, बीजेपी शिंदे गुट, शिंदे गुट की बात करें और अजीत पवार गुट की बात करें, 26 से 28 सीटें मिल रही हैं टोटल 48 सीटों में। अगर India गठबंधन की बात करें, इसके भी अगर आप वहां पे देखेंगे तो तीन पार्टनर है कि शिवसेना यूबीटी है, शरद पवार गुट है और कांग्रेस है। 20 से 22 सीटें वहां पर जीतती हुई दिखाई दे रही हैं। आप हैरान रह जाएंगे कि इस बार वहां पे मुकाबला एकदम 50-50 का है, कांटे के टक्कर का है। इसके एक सबसे पहला प्रमुख कारण जो मैं आपसे बताना चाहता हूं कि मराठा कम्युनिटी, आप देखेंगे पूरे महाराष्ट्र के अगर पिछले 40-45 सालों के इतिहास में देखेंगे तो मराठा कम्युनिटी डोमिनेटिंग रही है। हालांकि Maratha community only 30% of the total population है, लेकिन मराठा कम्युनिटी कहीं ना कहीं जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने कांग-, जो है, आ, कांग्रेस, आ, शिवसेना की सरकार को, कांग्रेस शिवसेना और एनसीपी की सरकार को पदस्थ करके अब शिंदे की सरकार बनाई थी, तो गांव के परिवेशों में, ग्रामीण परिवेशों में मराठा कम्युनिटी में एक क्षोभ है, एक लोगों के प्रति गुस्सा है। लोगों ने कहा कि महाराष्ट्र की राजनीति में इस तरह की चीजों को कहीं ना कहीं हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, ले नहीं सकते हैं और स्वीकार नहीं कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए अगर सबसे ज्यादा चैलेंजिंग स्टेट कहें, जहां पे 2019 में अच्छा परफॉर्मेंस था और 2024 में परफॉर्मेंस डाउन हो रहा है, उसमें एक महाराष्ट्र भी है।
Bharat Express और रोड मैप टू विन का पहला आंकड़ा जो आपके सामने है वो महाराष्ट्र का आंकड़ा है और 50-50 की लड़ाई यहां पर सुनील जी बता रहे हैं। और जैसा मैंने आपको बताया है कि ये सबसे बड़े सैंपल साइज के साथ में किया गया exit poll है, इसीलिए इसकी सटीकता और विश्वसनीयता ज्यादा बढ़ जाती है। और यहां पर महाराष्ट्र में NDA को चवालीस दशमलव पांच फीसदी वोट मिलने के आसार हैं, यानी साढ़े चवालीस फीसदी, और India अलायंस को भी बयालीस या साढ़े बयालीस फीसदी वोट मिल रहा है, यानी जैसा आप फिफ्टी फिफ्टी का मुकाबला बता रहे थे वो दिखाई पड़ता है। और अन्य के खाते में करीब पांच फीसदी के आसपास, पांच फीसदी से थोड़ा कम मत प्रतिशत इसमें जाएगा अन्य के खाते में। लेकिन एक बात बहुत स्पष्ट है कि महाराष्ट्र, जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने शुरुआत से बहुत तैयारियां की थी, आपने देखा किस तरह से शिवसेना में दो फाड़ हुआ और उसके बाद में एनसीपी के साथ भी वही हुआ। लेकिन इसका मैसेज कैसा जाएगा, इसकी चिंता शुरुआत से ही थी कि जनता के बीच में जो हार्डकोर वोटर है शिवसेना का, बाला साहब ठाकरे की शिवसेना के समय से जुड़ा हुआ है, वो इसको कितनी सहजता से ले पाएगा और क्या इस बात को स्वीकार कर, कर पाएगा। सहानुभूति के वोट लेने के लिए उद्धव ठाकरे निकले। exit poll में देखिए, मैं आपको बता दूं ये नतीजे नहीं हैं, exit poll आ, लोगों से संवाद करके उनका उनका मिजाज जाना जाता है जब वो मतदान करके निकल रहे होते हैं और उस आधार पर ये आंकड़े रखे जाते हैं। तो ये exit poll road map to win और Bharat Express का ये exit poll स्पष्ट तौर पर यह संकेत कर रहा है कि यहां पर बहुत अच्छा मैसेज जो है वो नहीं गया जब शिंदे गुट अलग हो गया शिवसेना से और इसी तरह से एनसीपी से अजीत पवार गुट अलग हो गया। हमारे सहयोगी और जो जो महाराष्ट्र में हमारे तमाम संवाददाता कवरेज करते रहे, उनका भी ये मानना था कि बेशक अजीत पवार ने तो पार्टी पर होल्ड बना रखी थी, क्योंकि शरद पवार की अनुपस्थिति में वही सारी पार्टी के काम को देखते थे, लेकिन एकनाथ शिंदे के साथ वो बात नहीं थी, वो पूरी तरह से बीजेपी के सपोर्ट पर थे। सुनील जी, आपको क्या लगता है ये मुद्दे जैसा आपने बताया, क्या जमीन पर स्वीकार्यता कम है?
देखिए दो नहीं देखिए देखिए क्या है, महाराष्ट्र में सबसे पहले अभी जो हम अभी ऑफ द कैमरा बात कर रहे थे, वोटर साइकोलॉजी की बात कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं मैं हजारों लोगों से, I have spend more than half of the time in Maharashtra only in this election, तो जो ज़्यादातर लोगों का कहना था कि सबसे पहली चीज़ है कि जिस शिंदे को कहीं ना कहीं बाला साहब ठाकरे ने, शिवसेना ने जमीन से लेकर ऊपर उठाया, उसी शिंदे ने दगादारी कर दी और दगादारी के पीछे जिम्मेदार कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को मानते हैं।
इस
तो यह जो एक नैरेटिव सेट हो पाया, इसको धुलने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अजीत पवार को साथ में लिया। उन्हें लगा कि कहीं ना कहीं पवार के आने से मराठा कम्युनिटी या लोकल्स जो ग्रामीण लोग हैं ये इनके साथ में आ जाएंगे। अगर हम बात करते हैं विदर्भ की बात करें, अगर हम बात करते हैं नॉर्थ महाराष्ट्र की बात करते हैं तो उस, लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं हुआ। आपने देखा होगा कि लास्ट में भारतीय जनता पार्टी को अपने इसी प्रयोग को बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं राज ठाकरे को भी एक, एक कोलेबोरेशन या उनके साथ एक
वो ठाकरे
जी।
समझौता, हाँ, या, या उसके साथ एक समझौता करना पड़ा।
सरनेम की जो कमी लग रही थी उसको कहीं ना कहीं कंपनसेट करने की कोशिश।
लेकिन इन सब प्रयासों के बावजूद भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो कमी थी वो कमी पूरी नहीं हो पाई।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का जो वोटर्स था वह तो इनके साथ इंटैक्ट है।
हाँ।
अगर आप टोटल देखेंगे बीजेपी का जो वोटर्स है वो लगभग लगभग 26 27% के करीब में है, वो तो इनके साथ इंटैक्ट है, लेकिन शिंदे का इंपैक्ट कोई खास हमें नहीं दिख पा रहा है। भाई।
और सीधे सीधे महाराष्ट्र की लड़ाई में जिस तरीके से हम देख रहे थे, एक तरफ सिंपैथी थी, दूसरी तरफ अग्रेशन था। आप यूबीटी का जिक्र कर रहे हैं, हर एक बड़े मन से उद्धव ठाकरे ने अगर संबोधित किया शिंदे को तो गद्दार गद्दार कह के संबोधित किया। जनता के बीच क्या मैसेज किया, क्योंकि exit poll का अब शुरुआत हमने कर दी है, महाराष्ट्र में क्या कुछ परिस्थितियां हो सकती है वो हमने आपको दिखाई। सारिका सिंह जी प्रवक्ता कांग्रेस हमारे साथ जुड़ी हुई है। सारिका जी, कैसे देख रही है महाराष्ट्र दूसरा सबसे बड़ा सूबा और वहां पर बिल्कुल 50-50 की लड़ाई आ रही है, कम से कम exit poll इस ओर इशारा कर रहा है।
जी नमस्कार रोहित जी, मैं काफी देर से सबके व्यूज सुन रही थी, आपका सर्वे भी देख रही थी।
नमस्ते। हम्म
तो निश्चित रूप से जो हम चुनाव जब शुरू हुआ तब से लेकर अब तक जो हम बात कह रहे हैं, exit poll उसके बिल्कुल आसपास रहेगा।
हम्म
निश्चित रूप से India अलायंस दो सौ पिचानवे पार करेगी और बीजेपी 220 के आसपास रुकेगी, इस बात को आप नोट कर लीजिए। अब आप जैसा कि आप महाराष्ट्र के अंदर कर रहे थे, देखिए देश की जनता को समझ आता है, देश की जनता मूर्ख नहीं है। आप भले कितनी कोशिश करें, भले कितनी ज्ञान साधना करके, भले ही आप किसी के नाम पे, मंदिर के नाम पे, मुस्लिम के नाम पे, मंगलसूत्र के नाम पर इस देश को भटकाने का प्रयास करें, लेकिन आज भी इस देश के अंदर मुद्दा महंगाई, महिला सुरक्षा, किसान, रोजगार, ये मुद्दे हैं आज भी, और लोगों ने खुल करके इन्हीं मुद्दों के ऊपर मतदान किया है। महाराष्ट्र का आप देख रहे हैं, आप खुद आपके स्क्रीन पर ही बता रहे हैं कि जो पिछली बार 41 का आंकड़ा था वो इस बार 22-23 के आसपास सिमट रहा है, और ये तो exit poll है, मैं कह रही हूँ इससे नीचे जाएगा आंकड़ा, आप देख रहे हैं, क्योंकि जो ये तोड़फोड़ की राजनीति है पूरे देश में पिछले 10 सालों से चल रही है। चुनी हुई सरकारों को आप कहाँ कहाँ देखिए, गोवा के अंदर देखिए, आप मध्य प्रदेश जैसे बड़े स्टेट में जहां कांग्रेस ने सरकार बनाई उसको इन्होंने तोड़ा, और भी आप जो पूर्वांचल के जो और भी स्टेट्स हैं वहां देख लीजिए, जहां कहीं इनको मौका लगा इन्होंने तोड़फोड़ करने की। राजस्थान में इवन इन्होंने बहुत कोशिश की कि सरकार को गिराएं, लेकिन यहाँ पर बहुत हमारी आ, किस्मत अच्छी थी और गहलोत साहब के हाथ में कमान थी कि पूरे 5 साल हमारी सरकार यहाँ रही। तो जो ये इस तरीके की राजनीति जो पिछले 10 वर्षों में हिंदुस्तान की जनता देख रही है कि येन केन प्रकारेण सिर्फ सत्ता पाना ही इनका मंसूबा है, इनका एक अंतिम उद्देश्य है, तो वो समझ गई है।
अच्छा सारिका जी, सारिका जी, अभी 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 बहुत सारे आंकड़े आने बाकी हैं और मैं निश्चित तौर पर उम्मीद करूंगा कि आप, पहले तो आपको देख के बड़ी राहत की सांस ली हम लोगों ने, क्योंकि पहले ये हो रहा था कि कांग्रेस के कोई प्रवक्ता आएंगे नहीं आएंगे पैनल पर।
ट्रू ट्रू।
फाइनली अच्छा डिसीजन रहा, आना चाहिए क्योंकि कुछ भी हो सकता है।
देखिए कांग्रेस, कांग्रेस कभी भी किसी भी संघर्ष से घबराती नहीं है, उस पर चर्चा चल रही थी, कुछ गाइडलाइंस तय हो रही थी, इसलिए उसको पॉज किया गया था, लेकिन हमारे सारे।
ठीक है, इस पर भी थोड़ा बात करेंगे, समझेंगे। फाइनली कांग्रेस जो है वो इस पैनल का हिस्सा है, ये राहत की बात है।